हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। This is O.P. Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours Mathematicia by O.P. Gupta. तो आज की क्लास से हम लोग ऑब्जेक्टिव टेस्ट शुरू करने वाले हैं for class twelfth mathematics for the academic session 2023 to 24। तो आगे बढ़ते हैं जरा और मैं आपको बताता हूं कि आज के टेस्ट का टॉपिक क्या होगा। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, आज का जो टेस्ट है ना, यानी टेस्ट नंबर वन, इसका टॉपिक होगा Algebra Of Matrices. ठीक है बच्चों, और यहाँ पर जैसा कि आप पढ़ पा रहे होंगे, इस टेस्ट को हम लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के लिए बनाया है। इस टेस्ट को हमने अपने टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप में ऑलरेडी शेयर कर दिया है। I hope आप लोगों को पहले से मिल गया होगा। अगर आपको नहीं मिला है तो आप लोग इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना और हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर लेना। ठीक है बच्चों, वैसे बच्चों अगर आप लोग अपनी प्रिपरेशन को सुपर स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं तो हमारी मैथ मिशन सीरीज की बुक्स को परचेज कर सकते हैं। इस बुक को परचेज करने के लिए आप लोग या तो फ्लिपकार्ट पे जा सकते हैं या फिर अमेजन पे भी ऑर्डर कर सकते हैं। वैसे अगर आप डिस्काउंटेड प्राइस पे हमारी बुक्स को परचेज करना चाहते हैं तो इस व्हाट्सएप नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं और ऑब्जेक्टिव टेस्ट सीरीज में टेस्ट नंबर वन के हर क्वेश्चन को आपके लिए मैं दिखाने वाला हूं और इसके Answer Key को भी डिस्प्ले करने वाले हैं। इस टेस्ट पेपर के हर क्वेश्चन का डिटेल्ड सॉल्यूशन भी आपको मिलेगा, लेकिन कब मिलेगा ये तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ही पता चलेगा। इसलिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इस क्वेश्चन का जवाब आप यस में दे पाओ। बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके सारी नोटिफिकेशंस को ऑन कर लेना। ठीक है बच्चों, अब चलते हैं अपने टेस्ट पेपर की तरफ। तो ये रहा बच्चों test number one, based on the topic Algebra Of Matrices, maximum marks 50, जैसा कि आपने देख लिया होगा। Every question will carry one mark, इसका मतलब यहाँ टोटल कितने क्वेश्चन होंगे, 50 क्वेश्चन होंगे। ठीक है ना, तो चलते हैं जरा मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ। क्वेश्चन वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी चलेंगे क्योंकि इस क्वेश्चन पेपर का PDF लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है ना बच्चों, ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था। इस तरीके से हम चलते हुए आगे बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 35, 36, 37 और फिर यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 46 तक आप देख पा रहे होंगे। ये नॉर्मल MCQs टाइप के क्वेश्चन हैं। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 47 से लेकर क्वेश्चन नंबर 50 तक के जो क्वेश्चंस हैं वो असर्शन एंड रीजन टाइप के क्वेश्चंस हैं, जैसा कि इंस्ट्रक्शन में आप लोगों ने देख लिया होगा।
तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 47, यानी इस टेस्ट का पहला असर्शन रीजन टाइप का क्वेश्चन। फिर क्वेश्चन नंबर 48 है, क्वेश्चन नंबर 49 है और फिर इस टेस्ट का ये लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से ये पूरा टेस्ट मैंने आप लोगों के लिए बनाया है, जिसका PDF लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिंड कमेंट में मिल जाएगा। अब इसके बाद आप लोगों के लिए मैं इस पूरे टेस्ट के हर क्वेश्चन का आंसर की डिस्प्ले करने वाला हूं, लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। क्या इन्फॉर्मेशन है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों, अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी प्रिपरेशन सुपर स्ट्रॉन्ग हो जाए तो इसके लिए आप लोग हमारी मैथ मिशन सीरीज की बुक्स परचेज कर सकते हैं। MATHMISSION FOR CLASS 12 की बुक में आपको हर चैप्टर के लिए कंप्लीट थ्योरी एंड एग्जाम्पल्स मिलेंगे, सब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे, यानी ऐसे क्वेश्चन जो 2 मार्कर, 3 मार्कर एंड 5 मार्कर की कैटेगरी में आते हैं। फिर आपको इस बुक में कॉम्पिटेंसी फोकस्ड क्वेश्चंस भी मिलेंगे, जिसमें क्या-क्या शामिल है, multiple choice questions, assertion reason type questions, case study type questions, passage based questions. इन सभी क्वेश्चंस की आप लोगों को अच्छे से प्रैक्टिस करनी होगी अगर आप लोग अपने एग्जाम में सुपर डुपर परफॉर्मेंस देना चाहते हैं। ठीक है बच्चों, इसके अलावा आप लोग solution of MATHMISSION FOR CLASS 12 ये वाली बुक भी सेपरेटली परचेज कर सकते हैं। आप लोग या तो फ्लिपकार्ट पे ऑर्डर कर सकते हैं या फिर अमेजन पे ऑर्डर कर सकते हैं। फॉर डिस्काउंटेड प्राइस आप लोग इस व्हाट्सएप नंबर पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। सबसे नीचे आपको व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर जैसा कि आप पढ़ पा रहे होंगे, मैंने आप लोगों के लिए एक छोटा सा मैसेज लिखा हुआ है। क्या लिखा है आप लोग पढ़ लो। अगर आप चाहें तो आप लोग हमारी कोचिंग क्लासेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं, if that is possible for you. ये ऑफलाइन क्लासेस हैं, यहाँ पर आपको एड्रेस भी दिख रहा होगा। ठीक है बच्चों, अब फाइनली इस पूरे टेस्ट के आंसर की को डिस्प्ले करने का टाइम आ गया है। तो ये रहा जी answer key for each and every question of this test, यानी क्वेश्चन 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 50 तक सभी क्वेश्चंस के आंसर की आपको डिस्प्ले में दिख रहे होंगे। ठीक है बच्चों, तो बस बच्चों अब हम मिलेंगे अगले लेक्चर में। मीनवाइल आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना, इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी क्लासमेट्स को भी शेयर कर देना। ठीक है बच्चों, चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be good, take care, all the best. Thank you बच्चों।